नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus Study With Abhi में। rrc group D के जो लोग भी एग्जामिनेशन दे रहे हैं भाई, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है और प्रैक्टिकली एनालिसिस के साथ और प्रैक्टिकली मैं बातें करूंगा कि अब जो आपके पास 21 दिन का जो टाइम बचा हुआ, देखिए कई लोगों को 50 दिन भी मिल सकता है क्योंकि 50-60 दिन तक पेपर चलने वाली है, लेकिन अब जो 17 अगस्त का जिनका पेपर होगा और आप लोग जिनका भी, क्योंकि अभी तो किन्हीं को पता नहीं कि कब किनका पेपर होने वाले, 2-3 दिन के अंदर पता चल जाएगी। लेकिन भाई अब जो नया चीज़ पढ़ना है, नया चीज़ पढ़ना छोड़ दीजिए, ठीक है। अब इन 21 दिन में आपको नया चीज़ क्या पढ़ना है, तो देखिए ये 15 दिन जो मैंने लिखा है, इस 15 दिन में आपको ये जो सेक्शन है current affairs का पूरा का पूरा तैयार करना है। देखिए मैंने कहा पूरा का पूरा तैयार करना है, लेकिन पूरा में पूरा क्या तैयार करना है उसको भी आपको समझना होगा, सबसे पहले महत्वपूर्ण बात। दूसरा, आपको मैंने लिखा है फालतू समय बर्बाद ना करें, कहाँ, यूट्यूब पर। एक यूट्यूबर आपको सजेशन दे रहा है, मैं कभी एज ए यूट्यूबर या कभी एज ए टीचर आप लोगों के साथ वीडियो शेयर नहीं करता हूँ। कोई भी वीडियो, चाहे वो कंटेंट क्वालिटी की हो, चाहे फिर कोई स्ट्रेटजी वीडियो हो, चाहे वो कट ऑफ, मैं अपने भाई की तरह आप लोगों को सजेशन देता हूँ। तो मत करो यूट्यूब पर बर्बाद भाई, अगर आप यहाँ पर current affairs के लिए, देखिए मुझे पता है दिग्गज दिग्गज टीचर मिलियन सब्सक्राइबर के बहुत फेमस, चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे ऑनलाइन, आप लोगों का क्या कर रहे हैं, टाइम यहाँ बर्बाद कर रहे हैं भाई, ये फैक्ट है, इसको स्वीकार कर लीजिए, चाहे वो एक्सपेक्टेड पेपर हो चाहे वो प्रीवियस पेपर हो। जितना हो सकता है घर में बैठ के प्रैक्टिस कीजिए। आपने देखा होगा N T P C C B T 2 में जब रिव्यू लिया जा रहा था, लड़कों ने खुद बोला था कि पीछे अब जो पीछे की मतलब कि जो तैयारी करने का जो तरीका था ऑफलाइन, उसको आपको आजमाना ही होगा। ये टाइम है, आप कहेंगे कि ये 21वीं सदी है सर, 2021 चल रहा है, 2022 चल रहा है, तो हम अपडेट, तो आप तो अपडेट हो गए ना, 3 साल में तो आपने अपडेट किया, अब ये 21 दिन भी क्या अपडेट करोगे भाई, पेपर सेट हो चुका है, ठीक है। तो भाई पेपर पेन हाथ में लीजिए, घर में बैठिए, कॉपी को गंदा करिए, लिख लिख करके प्रैक्टिस है, हाथ में पूरा का पूरा काला या फिर ब्लू स्याही आपके हाथ में लगना चाहिए। ये नहीं लगेगा सिलेक्शन नहीं होगा, नोट्स नहीं होगा सिलेक्शन नहीं होगा, ये लिख लीजिए, किताबें नहीं होगी सिलेक्शन नहीं होगी। कितना भी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, मिलियन वाले को सब्सक्राइब कर लीजिए, कुछ नहीं हो सकता। खैर अब हम आपको प्रूफ भी दिखाएंगे कि क्या वाकई ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है। क्वेश्चन मुझे नहीं पता current affairs से कितने आएंगे, जनरल अवेयरनेस 20 लिखा हुआ है, लेकिन मैं एक एग्जांपल के तरीके से समझा रहा हूँ कि 10 क्वेश्चन current affairs आएंगे तो हमारा टारगेट है 60%, मतलब कम से कम 6 क्वेश्चन तो भाई हमको अटेम्प्ट करना है एनी how, मतलब कि मिनिमम मेरा रिक्वायरमेंट 6 क्वेश्चन है और वेल एंड गुड है। इसको किसी तरह से 7 तक लेके चले गए तो ठीक, लेकिन गलत नहीं करके आएंगे। 6 क्वेश्चन मेरा अगर हो जाता है 10 में current affairs में बहुत अच्छा स्कोर है, क्योंकि जो लड़के परेशान है ना वो डेली current affairs में या फिर यूट्यूब में जो, अ, इतना इंपॉर्टेंट है कर लीजिए, ये लंद फंद जो भी चीज़ है भाई ऐसा ऐसा क्वेश्चन रहेगा ना, मैं जेन्युइन बता रहा हूँ, जो कहीं से भी कर लीजिए नहीं बनने वाले, वो छोड़ने वाले होते हैं, लेकिन ये छः क्वेश्चन बनाने वाले होते हैं। तो ये छः छः क्वेश्चन पंद्रह दिन में आप कैसे बनाएंगे, ये देखिए यही एक तरीका होता है सिलेक्शन लेने का कि कम टाइम में कितना अधिक आप आउटपुट दे सकते हो। तो इस पंद्रह दिन में ये छः नंबर के लिए आपको सोचना है, पूरी तरह से पागल नहीं हो जाना इस पर, क्योंकि मेन आपको टाइम देना है, क्योंकि ये ग्रुप डी में 25 क्वेश्चन आपका वेटेज रख रहा है साइंस का, काफ़ी महत्वपूर्ण सेक्शन है और लाया जा सकता है 22 नंबर कम से कम। मैथ है, रीजनिंग है, यहाँ फोकस करना भाई, यहाँ पे हमें 100% करना है, लेकिन लोग परेशान हैं यहाँ 100% जो पॉसिबल ही नहीं है। देखिए नथिंग इज़ पॉसिबल, मतलब नथिंग इज़ इम्पॉसिबल, मतलब कि समझ रहे होंगे बात, थोड़ा सा भावनाओं में बह गया था। खैर अब मैं दिखाता हूँ कि कौन कौन से टॉपिक मैं सबसे पहले आपको बता रहा हूँ। देखिए जो पहला टॉपिक है, पहला वो कौन सा टॉपिक होगा जो आपको कंप्लीट करना है, स्पोर्ट्स का सेक्शन। अब स्पोर्ट का सेक्शन पूरा 2021 का भी और 2022 का भी, अगर वो स्पोर्ट 2021 में नहीं हुआ, 2022 में नहीं हुआ, वो स्पोर्ट 2020 में हुआ था तो वो भी पूछेगा। अब आपको इससे घबराना नहीं कि 2020 का current affair पूछ लिया, भाई 2020 के बाद वो स्पोर्ट अब 2024 में होगा तो वो तो पूछेगा नहीं 2020 का। तो सब ही स्पोर्ट्स आपको देखना है और उसमें आपका ओलंपिक भी देख लेना है, वर्ल्ड कप भी देख लेना, सब, चाहे वो शतरंज हो, चाहे फुटबॉल हो, चाहे आप हॉकी हो। अब आप सोचेंगे सर क्या मजाक करो, इतना करना क्या पॉसिबल है? मैं आपको दिखाता हूँ प्रूफ। current affair पढ़ने, मैं अपनी तैयारी की बात कर रहा हूँ, देख लीजिए ये आपके पास अगर नहीं होगा ना इस तरह से, तो नथिंग इज़ मतलब कि आप current affair को तैयार नहीं कर सकते हो या कोई भी सब्जेक्ट को आप तैयार नहीं कर सकते हो। मैं बताऊंगा सोर्स भी, current affair को कैसे तैयार करेंगे, कहाँ से, क्या दो मैगज़ीन आपको केवल रखना है, ठीक है। देख लीजिए प्रूफ किस तरह से तैयारी किया था मैंने, ठीक है, देख सकते हैं। मैंने भी बीपीएससी का पेपर दिया था जो लीक हो गया, आप सभी को पता, देख लीजिए लाइन बाय लाइन मैंने पढ़ा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे और वो था बीपीएससी का पेपर, तो थोड़ा सा मुझे ज़्यादा करना था मेहनत। देख लीजिए एक एक लाइन, एक एक पूरा के पूरा, देखिए इस तरह से आपको पढ़ना पड़ेगा। अब बात करते हैं सोर्स में, और नहीं सबसे पहले टॉपिक, तो पहला टॉपिक हो गया आपका क्या, स्पोर्ट्स, ठीक है, ये हो गया स्पोर्ट्स सेक्शन। दूसरा इस आपका जो सेक्शन आपका बन, बनता है अवार्ड वाला सेक्शन, ठीक है, स्पोर्ट्स और अवार्ड, ये current affair पूरा करिए। सबसे पहले इसका करंट करिए, टाइम बचेगा जब इनका पेपर लेट होगा, वो स्टैटिक पोर्शन इसका भी जरूर करिएगा, ठीक। लेकिन ये स्पोर्ट्स और अवार्ड दो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक। तीसरा टॉपिक है आपका अपॉइंटमेंट, पूरा अपॉइंटमेंट, चाहे वो नेशनल हो चाहे इंटरनेशनल हो, चाहे वो मंत्रिमंडल की मतलब की नियुक्ति हुई हो, चाहे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू एच ओ की नियुक्ति हुई, ये पूरा अपॉइंटमेंट सेक्शन में ही आता है, ठीक है। बाइफर्केट मत करिए, यूट्यूब वाले आपको पगला बना देंगे, मत बनिए। मैगज़ीन लीजिए, मैं बताऊंगा कैसे करना है आपको मैगज़ीन में भी। तीन टॉपिक हो गए, यानी कि स्पोर्ट्स हो गया, awards हो गया और अपॉइंटमेंट हो गया। चौथा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका आता है स्कीम। ये चार जो टॉपिक है ना, वास्ट टॉपिक है, मैंने नाम क्यों लिया इसका, इसके पे इसमें थोड़ा आपको मेहनत लगेगा, तो कम से कम दो दो दिन का टाइम देना आपको, ठीक है। तो चार दिन आपको, आठ दिन में आपको ये तैयार कर लेना, ठीक है। स्कीम में आपको सबसे ज़्यादा फोकस करना है राज्य सरकार की और केंद्र सरकार की, मतलब उसमें भी सबसे ज़्यादा फोकस राज्य सरकार की पूछा गया था एनटीपीसी में भी, केंद्र सरकार की भी पूछ पूछेगा, लेकिन फोकस राज्य सरकार में भी अच्छे से कर लेना आपको। उसके बाद अब आपको करना है क्या, इंडेक्स, ठीक है।
सूचकांक जिसको बोलते हैं, जितने एक्सरसाइज है पूरा का पूरा एक्सरसाइज, पूरे के पूरे इंडेक्स आपको करने हैं। उसके बाद जितने भी बुक्स एंड ऑथर है करंट के, ये करने हैं। और साइंस एंड टेक में इसरो और डीआरडीओ कर लेना, कौन से रॉकेट छोड़े गए हैं, कौन से इक्विपमेंट खरीदा है भारत ने, कहाँ से खरीदा, इतना आपको करना है करंट अफेयर में। मतलब अवार्ड कर लेना है, स्पोर्ट्स कर लेना है, उसके बाद आपको अपॉइंटमेंट कर लेना है, उसके बाद स्कीम कर लेना है, उसके बाद इंडेक्स कर लेना है, ठीक है सर। उसके बाद एक्सरसाइज कर लेना है, ठीक है सर। उसके बाद आपको क्या कर लेना है, बुक्स एंड ऑथर कर लेना है, ठीक। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको क्या करना है कि जितने भी फेस्टिवल है करंट अफेयर में जो जो राज्य में हुए हैं और जीआई टैग्स एक साथ इसको कंप्लीट करिए, ठीक है। इतने में आपके छः क्वेश्चन कवर हो जाएंगे, ठीक। और अगर टाइम मिलता तो जितने भी अभी लॉन्च किए गए साइंस एंड टेक में ही वो आता है, हालांकि जितने भी ऐप लॉन्च किए भारत सरकार ने, किस पर्पज़ से लॉन्च किए, उसके फुल फॉर्म हो गया है, ठीक है, ये भी आप अगर देख सकते हो तो देख लीजिएगा। और साथ के साथ आप सेंसस भी ज़रूर देख करके जाइएगा। ये हालांकि स्टैटिक का पार्ट हो गया, अभी तो करंट बना नहीं है सेंसस, तो ये आपको इतना देख करके जाना, ठीक। तो इतना टॉपिक तो आपको एकदम टिप में होना चाहिए, और कैसे टिप में होना चाहिए आप देख सकते हैं, ये पॉसिबल है, ठीक है। देख लीजिए एक एक मैंने इंडेक्सेस रटा था, अभ्यास रटा था, देख लीजिए कोई भी नहीं है, सारे के सारे तो देख सकते हैं मैंने पूरा का पूरा स्पोर्ट्स इस तरह से याद किया, तो ये पॉसिबल है भाई, कर सकते हैं, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। दूसरी बात, कौन सी मैगज़ीन फॉलो करनी है, तो एक तो आपका एजुटेरिया वाली मैगज़ीन फॉलो करनी है आपको, ठीक है, एजुटेरिया की मैगज़ीन फॉलो करनी है, और दूसरी आपको करनी है स्पीडी की मैगज़ीन, ठीक, ईयरली वाली जो आती है। तो ये दो मैगज़ीन आपके पास होना ही चाहिए, अदरवाइज़ यूट्यूब पे टाइम बर्बाद कर रहे हैं, कीजिए, डजेंट मैटर, लेकिन जो था मैंने आपको गाइड कर दिया, क्योंकि मैंने बोला था करंट अफेयर को कैसे करना है और कैसे छः मार्क्स पाँच मार्क्स भी अगर कर रहे हो बहुत अच्छा है भाई करंट अफेयर में, नो डाउट। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आ गई होगी पूरी कि कैसे आपको करना है, नहीं करना है। बाकी अगर आप वन लाइनर वे में पढ़ रहे हैं कोई फ़ायदा नहीं है, इसी तरह से पढ़िए, करंट अफेयर अच्छा से तैयार हो जाएगा। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में। और एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, आज डाइजेस्टिव सिस्टम की मैं एक मास्टर वीडियो ला रहा हूँ, साढ़े तीन घंटे, तो हो सकता है रात तक वीडियो अपलोड हो, पता नहीं मुझे कब तक होगी। खैर जो होगी वो मतलब कि कंप्लीट कंपाइलेशन, उससे बाहर छूटेगा नहीं क्वेश्चन, ठीक है, ग्रुप डी में चाहे कोई भी पेपर हो आपका। तो चलिए मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।